नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से हारतिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल लव गूरु बाबा जी अजमेर वाले में आज की हमारी वीडियो का वीशे है पती पत्नी का जगडा कैसे खतम करें दोस्तों आज कर यह सवाल हर किसी व्यक्ति के मन में उठता है क्यूंकि दोस्तों पती पत्नी का रिष्टा प्यारवे आपसी समझ पर नीभर करता है लेकिन शादी के बाद पती पत्नी में उतना प्यारवे अट्रेक्शन नहीं रहता जितना की शादी के दोस से तीन सालों में होता है क्योंकि दोस्तों प्यार में कमी होने कारण या फिर किसी तीसरी इस्तरी के आने के कारण पती-पत्नी के रिष्टे में कड़वाहट पैदा हो जाती है और यहां रिष्टा धीरे-धीरे तूटने लगता है क्योंकि दोस्तों रिष्टा चाहे कोई भी हो हलकी नोक जोग तो हर रिष्टे में होती है लेकिन अगर बात की जाए पती-पत्नी के रिष्टे की तो इसे बहुत ज़्यादा संभाल कर रखना पड़ता है क्योंकि छोटी सी गलती भी इस रिष्टे में कड़वाट पैदा कर सकती है और इससे रिष्टा तूट सकता है अगर आप भी उन्हीं कपल्स में से एक हैं जिनके रिष्टे में पिछले कुछ समय से काफी ज़्यादा परिशानिया हो रही है और इस वज़ा से आपके और आपके पार्टनर में हर रोज नड़ाई जगड़े होते हैं और आप इन सब से तंग आ चुके हैं और चाहते हैं कुछ ऐसे उपाए जिसकी मदद से आपके और आपके पार्टनर का जगड़ा खतम हो जाए और आप में फिर से पहले की तरहां प्यार बढ़ जाए तो हमारी आज की इस वीडियो को लास तक जरूर देखें क्योंकि आज हम इस तो बहुत से उपाए हैं जिसकी मदद से आप पती पतनी का जगड़ा खतम कर सकते हैं लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको जो उपाए बताने जा रहे हैं दहे इतने कारगर हैं जिसकी मदद से आप सिर्फ 24 घंटों में बिना किसी बाधा वजटिलता के अपने यूट्यूब चैनल लवगुरु बाबाजी अजमेर वाले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साथ हमारी बैल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आप हमारी आगे आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस ना कर सकें तो दोस्तों अब ब पारे विशग्यों के प्रामर्श के बिना करना नुकसान दाई हो सकता है तो दोस्तों बिना देरी कि ये जानते हैं पती पतनी का जगड़ा खतम करने के कुछ उपायों के बारे में दोस्तों इन उपायों को करने के लिए आपको रात भर पती के तकिये के नीचे सिंदूर रख दिना है और सुभे उठकर आपको उस सिंदूर का आदा भाग घर में गिरा दिना है और आदे भाग को महिला को अपने सिंदूर में अपनी मांग में भर लेना है ऐसा करने से पती पत्नी के बीच हर जगडा खतम हो जाएगा और दोस्तों पती पत्नी का जगडा खतम करन का दूसरा सबसे कागर उपाय है अगर आप शनिवार की रात को पती के गद्दे के नीचे थोड़ा सा सिंदूर बिखेर कर सुभह उस सिंदूर को अगर पत्नी अपनी मांग में लगा लेती है तो ऐसे करने से भी आपके और आपके पत्नी के बीच में हर जगडा खतम हो तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको पत्ती पत्नी में जगडा खतम करने का यह उपाय जरूर समझ में आया होगा अगर आपकी इन उपायों से सबंदित कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें इस वीडियो के नीचे कोमेंट एकरके अपनी क्वेरी बता सकते हैं और साथ साथ आप हमें कुंटाइट करके अपनी क्वेरी को बता सकते हैं जहां पर आपकी सबी क्वेरी का तुरंस समधान किया जाएगा और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने सबी दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल लवगुरू बाबाजी अजमेर वाले को सब्सक्राइब जूर करें ताकि जब भी हम आपके लिए कोई नई वीडियो लेकर आएं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें हमारी इस वीडियो को लास तक देखने के ल आपके लिए नवाग।